हेलो माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप लोग? आशा करती हूँ कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे, सेहतमंद होंगे, खुशहाल होंगे। और आज है संकटा चतुर्थी, जिसे तिल चतुर्थी बोलते हैं हमारे इधर। तो मेरा फास्ट था तो मैं बनाने लगी हूँ कि साबूदाना आलू की खिचड़ी। तो कच्चे आलू ही मैंने कट कर लिए थे, छोटे छोटे थे चार पाँच, और बारीक बारीक इन्हें कट किया मैंने, क्योंकि आ, मेरा फास्ट रहता, मैं नहीं बनाती हूँ कई बार ही, पर बच्चे लोग का मन था कि आपका फास्ट है तो आप आज साबूदाने की खिचड़ी ही बना लो। तो मैंने कहा चलो मैं बना देती हूँ। तो दा मूंगफली दाना ऐसे ही बिना ऑयल के बिना घी के रोस्ट कर लिए हैं मैंने। अच्छे थोड़ा सा टाइम लगेगा, थोड़ी देर मतलब दस पंद्रह मिनट करीबन लगेंगे, बिल्कुल मंदी आँच पे इसको करना है। तो अच्छे करारे से ये भुन जाएँगे और इसके बाद में इसको निकाल देंगे साइड में। और फिर इसमें ऑयल घी कुछ भी डाल सकते हो आप, और मैंने रिफाइंड ऑयल ही इस्तेमाल किया था इसमें। पर आ, मुझे ना पर्सनली मैं बताऊँ ना, मुझे घी की बनी हुई खिचड़ी बिल्कुल भी पसंद नहीं आती, बिल्कुल भी। और अभी ठंडियों में तो क्या होता है ना, पाँच दस मिनट बाद ही ऐसे जमने लगता अगर कोई चीज़ गरम गरम खा ली तो ठीक है, घी से अगर बनाई तो पराठा हो गया या कुछ भी हो गया बनाया, और अगर उसे पाँच दस मिनट बाद आप खाओगे ना तो फिर वो घी जम जाता है, तो वो जमता नहीं है। अब तुरंत ही तो खा नहीं लेंगे ना, थोड़ा बहुत कुछ काम निकल ही आता है, तो फिर इसलिए मैंने रिफाइंड ऑयल में ही बनाई थी। और ये जीरा डाल दिया मैंने, और उसके बाद मैंने डाल दिया हरी मिर्च, और ये क्या है, करी पत्ता मैंने डाल दिया इसमें। और आलू फिर उसके बाद में धुल के अच्छे से आलू डाल दिए हैं मैंने। और आपका जिसमें भी मन करे ना आप उसमें बना लेना। बहुत सारे लोगों को घी में भी अच्छी लगती पर मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं है घी में बनी हुई खिचड़ी, तो इसलिए। हाँ, गर्मियों का दिन अगर है तो फिर घी में बना लो चलेगा, पर काफ़ी सारे लोग ऐसे होते हैं ना जिनके घर में ऑयल वगैरह इस्तेमाल नहीं करते हैं फास्ट में, तो घी में ही उन लोग के यहाँ बनती है। तो फिर देख लीजिएगा जिसके यहाँ पे जैसे बनता हो ना वैसे इसको बनाए रेसिपी को। और इधर मेरे कपड़े भी धुल गए थे, तो मैं कपड़े भी सूखने के लिए लगा दूँगी जब तक मेरे आलू हो रहे हैं। आलू होने में भी अभी कम से कम पाँच सात मिनट तो लगेंगे, तो पाँच सात मिनट में मैं ये काम भी निपटा लूँगी अपना हाथ के साथ में, क्योंकि आजकल हो रही है ठंडी, और ठंडी के मौसम में क्या है, कपड़े सूखने में इतना टाइम लगता है, कई बार तो रात मतलब फिर सुबह में दोबारा डालने पड़ते हैं, क्योंकि मेरे इधर ना बिल्कुल भी धूप आती नहीं है, बस थोड़ी सी देर धूप आती है तो सुबह सुबह में तो ग्यारह बारह बजे, और वो धूप फिर काम करते रहो तो वो ऐसे ही निकल जाती। पर मैं ना काम छोड़ के थोड़ी देर धूप ज़रूर ले लेती हूँ वहाँ पे बैठ के, क्योंकि बिल्कुल कोने में आती है। और आजकल इतनी ठंडी हो रही है, इतनी ज़्यादा कि उसकी वजह से तो हालत ख़राब हो रखी है यहाँ पे, बहुत ज़्यादा हो रही है सर्दी। और और अब अब मैं लौट करके आई हूँ, तब तक आलू अच्छे से हो भी गए थे। थोड़ी देर मतलब थोड़ी सी इनमें अभी कसर बाकी है, थोड़ी सी हल्की सी। और ये जो कढ़ाई में लग जाते हैं ना तो इससे तो एक इतना अच्छा सा करारा सा, कुरकुरा सा पन आता है तो वो अच्छा ही लगता है मतलब खिचड़ी बनती है तो उसमें कोई दिक्कत नहीं है। थोड़ा बहुत अगर कढ़ाई से लग जाए ना आलू, कोई दिक्कत नहीं है। तो आलू हो भी गए हैं और अभी मैंने इसमें नमक वगैरह कुछ भी नहीं डाला था, ऐसे ही आलू बॉईल होने के लिए मैंने रख दिए थे। और ये साबूदाना मैंने तीन चार घंटे के लिए इसे जो है गला के रख दिए थे, तो अच्छे से अभी तक गल भी गए ये। और साबूदाना मैंने डाल दिया, उसके बाद में सेंधा नमक डाल दिया है साबूदाने के हिसाब से, साबूदाना और आलू के हिसाब से। साबूदाना अगर अच्छे से चार पांच पानी से धो लिया जाए ना, मतलब चार पांच बार धो लिया जाए, तो इतना अच्छा साबूदाने की खिचड़ी बनती है। बिल्कुल भी कई बार क्या होता है ना, खिचड़ी मतलब जैसे ऐसे इकट्ठी हो जाती है, चल चलती भी नहीं, मतलब उसको स्टर तक नहीं कर पाते, कई बार बिल्कुल तले में चिपक जाएगी, अजीब सी हो जाती। पहले जब मैं आ, मेरी शादी हुई थी, मैं बनाना मतलब बनाती थी ना कई बार, तो आइडिया रहता नहीं था कि यार कैसे क्या करना है। फिर धीरे धीरे बनाते बनाते सब सीख गए। तो मैंने अब मैं चार पांच बार अच्छे से इसको वॉश कर लेती हूँ साबूदाने को, तो उसके बाद में ये ऐसे ही खिला खिला साबूदाना बनता है, हमेशा साबूदाने की खिचड़ी बनती है खिली खिली। और मैंने यहाँ पे थोड़ी सी लाल मिर्ची, पिसी हुई लाल मिर्ची ऐड कर दी थी हल्की सी, क्योंकि बच्चे बोले कि ये थोड़ी सी ना वाइट वाइट दिख रही है, इसको थोड़ा सा कलर कर दो। तो यहाँ पे कलर ठीक आ नहीं रहा है इसका, मैं आपको बताऊंगी इसका कलर कैसा आ रहा है आगे वीडियो में। तो मूंगफली दाने मैंने छिलके सारे निकाल दिए थे इसके, और इनको थोड़ा सा दरदरा सा कूट लिया था। और उसके बाद में हरा धनिया और लाल कटे हुए टमाटर, ये ये इसका फाइनल लुक है। और इस पता नहीं कैमरे में क्यों सही से आ नहीं रहा था उधर। और खाने में बहुत टेस्टी बनी थी, बहुत ही अच्छी। अगर सर्दी का मौसम नहीं है, मुझे तो बहुत ज़ोर से सर्दी हो रखी है, नहीं तो मैं इसके साथ में दही या फिर नींबू ज़रूर लेती।
पर मैंने कुछ भी नहीं इसमें ऐड किया क्योंकि मुझे बहुत ज़ोर से सर्दी हो रखी है इस समय पे। और आप लोग चाहो ना तो इसके साथ दही ज़रूर लो, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है, बहुत ज़्यादा। और यहाँ पे खिचड़ी बन के रेडी भी हो गई तो आ जाइए आप लोग भी खा लीजिए। और हाँ मैंने इसमें ना थोड़ी सी एक चम्मच चीनी भी मिलाई थी, क्योंकि बहुत अच्छा टेस्ट आता है चीनी का। और अब आज क्या तिल चतुर्थी है ना तो तिल्ली के लड्डू बनेंगे आ, मतलब उसका ही भोग लगता है भगवान गणेश को। तो यहाँ पे मैंने एक एक कप भर के और उससे थोड़ी सी ज़्यादा तिल्ली मैंने यहाँ पे ले ली थी भूनने भूनने के लिए रख दिए पैन में। तो इसके क्या मैं लड्डू बनाऊँगी क्योंकि शाम को भगवान जी को इसी के भोग लगेंगे। तो ये आ, मैंने तिल्ली सेक ली है और तिल्ली का भी बड़ा एक ऐसा है ना कि ज़्यादा अगर सेक दी तो फिर कड़वाहट पकड़ लेगी तो इसमें से एक चट चट सी जो आवाज़ आने लगेगी, बस उतनी देर इसको सेकेंगे और उसके बाद में गैस बंद करके इसको ठंडा होने के लिए रख देंगे किसी थाली वाली में निकाल के। फिर जब ये ठंडी हो जाएगी तो इसको एक जार में, मिक्सी जार में इसको पीस लेंगे, बिल्कुल ठंडी हो जाएगी उसके बाद में। क्योंकि गरम गरम अगर पीस ली तो एक तो मिक्सी का ढक्कन भी खुल सकता है, दूसरा ये है कि ये कड़वी भी हो जाती है फिर। और इधर मैं गुड़ चक्कू से ही कट कर लूँगी, क्योंकि आज मैं बना रही हूँ चाशनी वाले लड्डू। तो ये जो नीचे गिर गिर गया वो तो खैर मैं अलग साइड में रख दूँगी, क्योंकि भोग के लिए लड्डू बन रहे हैं तो फिर नीचे का तो क्या ही उठाऊँगी। हालाँकि मैंने प्लेटफार्म वगैरह सब साफ़ कर लिया था बनाने से पहले, क्योंकि पूजा का बनाती हूँ तो मैं फिर बहुत हिसाब किताब से ही बनाती हूँ सब चीज़, पर फिर भी मैं नीचे का एक साइड ही रख दूँगी, उसको मैं इस्तेमाल नहीं करूँगी। तो यहाँ पे है ना एक एक कप भर के और उससे थोड़ी ज़्यादा ही तिल्ली थी तो उसके सामने मैंने है ना मतलब डेढ़ डेढ़ कप मान लेंगे हम तो उसके सामने मैंने एक कप गुड़ लिया है। क्योंकि थोड़ा सा ना मेरे घर पे मीठा ज़्यादा ही पसंद करते तो मैंने दो दो ढाई चम्मच थोड़ी सी शक्कर भी ऐड कर दी इसमें। ज़्यादा बड़ी चम्मच नहीं है वो, छोटी चम्मच है, और आप चाहो तो शक्कर ऐड भी ना करना, कोई दिक्कत नहीं है। और उसके बाद मैंने थोड़ा सा पानी डाला इसमें, इतना कि बस गुड़ गीला हो जाए। और इसको मतलब एक तार भी नहीं, हल्का सा मतलब बीच में से टूटे तार, इतना तार की चाशनी ले लो, मतलब आधे तार की बोल रही हूँ मैं आपको कि आधे तार की चाशनी ले लीजिएगा।
और चाशनी वाले ना मैं बहुत ही कम बनाती हूँ मतलब दूसरी या तीसरी बार बना रही होंगी मैं, क्योंकि मैं, मुझे लगता है कि वो जो गुड़ के साथ में बनते हैं ना, ऐसे ही विदाउट चाशनी के, वो वाले मुझे ज़्यादा इजी लगते हैं तो वो भी मैं आगे कभी शेयर करूँगी आपके साथ में। और यहाँ पे मैंने एक चम्मच करीबन घी डाल दिया इसमें, और उसके बाद में ये तिल्ली मैंने यहाँ पे पीस ली थी, और थोड़ी सी तिल्ली मैंने अलग से बचा ली है, क्योंकि बिल्कुल ही पाउडरी मतलब लड्डू बनाएँगे तो वो उतने अच्छे नहीं लगेंगे, इसलिए थोड़ा सा क्रंच आते रहेगा इसके लिए। और अभी ये चाशनी ठंडी हो गई थी, मैंने ठंडी कर ली थी चाशनी, गरम चाशनी में हम ये नहीं मिलाएँगे, ठंडी हो जाने के बाद में मिलाएँगे। और ये वो जो तिल्ली मैंने अलग से रखी थी तो एक कप मैंने पीस ली थी और जो आधे कप की मैं बात कर रही थी ना, डेढ़ कप ली थी तो वो आधे कप मैंने इधर रख ली थी बचा करके और अब इसमें डाल देंगे। और आप चाहो ना तो इधर मिल्क पाउडर भी आप ऐड कर सकते हो, पर मैंने मिल्क पाउडर ऐड नहीं किया था, मैंने किया था नारियल का डेसिकेटेड खोप डेसिकेटेड जो आता है ना नारियल का बुरादा, डेसिकेटेड पाउडर कर किया था मैंने इसमें इस्तेमाल। तो आप देख लीजिएगा, चाहो तो मिल्क पाउडर या फिर बादाम या फिर काजू इस, इन सबको पीस करके उसको भी मिला सकते हो, चाहो तो नहीं भी मिलाओ। चाहे तो मूंगफली दाने जो रहते हैं ना उनको रोस्ट करके उनके छिलके निकाल के और उनको भी पीस सकते हो आप इसके साथ में, तिली के साथ में, और उसको मिला सकते हो। और चाहो तो इनमें से कुछ भी मत मिलाइएगा, कुछ भी। और ये लड्डू बनने भी लगे अच्छे से। और चाशनी मैंने ठंडी कर ली थी, तिली ऑलरेडी ठंडी थी ना, तो आराम से बन गए लड्डू, कोई दिक्कत नहीं हुई है। अभी थोड़े से गीले हैं भी, थोड़े से हल्के से, पर एक घंटे बाद ना ये सेट हो गए थे। बहुत ही अच्छे, बहुत ही टेस्टी से ये लड्डू बन के तैयार हुए थे। मैंने नाइट में मतलब पूजा करके फिर हम लोग ने लिए थे प्रसाद, तो अच्छे, बहुत अच्छे बने थे, बहुत अच्छे। जो तिल्ली अलग से मिलाई थी ना तो उसका क्रंचीनेस भी आ रहा था। तो ये मैंने ट्राई करने के हिसाब से भी बनाया था कि भोग भी लग जाएगा और थोड़े मैं ट्राई करके भी देखूँगी कि आ, मतलब बन कैसे बनेंगे क्या, तो इसलिए मैंने थोड़े से ही बनाए थे। अच्छी रेसिपी अगर आप ट्राई करना चाहें तो कर सकते हैं, बहुत अच्छी रेसिपी है। इजीली मतलब बहुत आसानी से बन जाएँगे, बहुत आसानी से।
ये लड्डू बन के तैयार भी हो गए हैं। और अब शाम के खाने के लिए मैं तैयारी कर रही हूँ। तो ये मतलब कुछ स्पेशल सा तो नहीं बनाया, बस पत्ता गोभी और मटर की सब्ज़ी बनाई थी और रोटी बनाई थी क्योंकि भोग लगेगा लड्डू का। तो वैसे तो दाल बाटी बनती है पर मैंने नहीं बनाई थी क्योंकि नाइट में फिर दाल बाटी कोई भी नहीं खाता इसलिए। यहाँ पे मैं छोटे, छोटा वाला बेटा मेरे से बातें कर रहा है, पता नहीं क्या क्या बातें, वो कुछ ना कुछ सुनाता ही रहता है। खेल के आएगा तो उसके बारे में डिस्कस करेगा, अगर स्कूल से आएगा तो वो डिस्कशन चलता रहेगा उसका काफ़ी देर तक। मुझे नहीं भी सुनना होता ना तब भी आके सुनाएगा हर एक चीज़। पत्ता गोभी की सब्ज़ी ना बहुत मतलब आसान सी रेसिपी है और बहुत ही मतलब बहुत अच्छी, बहुत टेस्ट में बहुत अच्छी लगती है। माइल्ड सी रहती है, ज़्यादा मसाले उसमें डलते नहीं है, पर बहुत ही अच्छी लगती है। बिना टमाटर बिना आलू के एक बार बना करके देखिएगा। मटर का सीज़न है, अभी ठंडी है तो मटर डालेंगे ना, मटर बहुत अच्छी लगती है इसमें। और कम इंग्रेडिएंट के साथ में ये बन के तैयार हो जाती है। इसके साथ में पराठा, पूड़ी, ये तो बहुत ही अच्छे लगते हैं। सुबह सुबह टिफ़िन में देने के लिए भी बहुत अच्छी है ये रेसिपी।
ये थोड़ी सी पत्ता गोभी मैंने बचा ली है क्योंकि ये बोल रहा था कि मुझे कल पास्ता बना के देना तो उसके लिए फिर मैंने बचा ली थी थोड़ी सी। और इसमें ना वही हरी मिर्ची और करी पत्ता ज़रूर से डालिएगा, इसमें आप बहुत अच्छा लगता है और अदरक, थोड़ा सा अदरक ज़्यादा। वो बस मसालों में सिर्फ़ इसमें नमक और हल्दी ही जाएगी, क्योंकि ये ना जो चिली फ्लेक्स होते हैं ना, वो डलेंगे इसमें। बस तीन चार इंग्रेडिएंट डलेंगे और ये सब्ज़ी बन के रेडी भी हो जाएगी और ऐसा नहीं है कि टेस्टी नहीं लगेगी लगेगी, एक वाली टेस्टी लगती है। अब एक बार बना करके देखिएगा। और ऊपर से हरा धनिया डालिएगा।
ये सब्ज़ी बन के रेडी हो गई है। पराठा पूरी काय के भी साथ में आप इसे इंजॉय करो। रोटी से ज़्यादा ये पराठे के साथ में अच्छी लगती है, पराठे पूरी के साथ में। और इधर मेरे फुलके भी सिक रहे हैं। बस वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा और सब्सक्राइब कर रखा है तो उसके लिए बहुत बहुत थैंक यू. तो खाना वाना हो गया, उसके बाद में ये साफ़ सफाई भी मैं करके ही सोऊँगी रात में, क्योंकि फिर सुबह लंच बनाना रहेगा बेटे के लिए।